Hello guys, welcome to Mystic Tarot World. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और पॉजिटिव सोच रहे होंगे। और आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं इसमें हम देखेंगे कि आपके पर्सन की ट्रू फीलिंग्स इस वक्त आपको लेकर क्या है, क्या फील कर पा रहे हैं वो, क्या चल रहा है उनके दिल में, दिमाग में। और ये एक जनरल टाइमलेस कलेक्टिव रीडिंग है गाइज, हर हर एक से मैच नहीं करेगी। So let's start the reading. हम शुरुआत करते हैं इन ओरेकल से, देखते हैं आपके पर्सन किस एनर्जी में है। So let's start the reading. Focus अपना पूरा अपने पार्टनर पे रखिए, उनके बारे में सोचिए। ओके, let's see आपके पर्सन के किस तरह की एनर्जी है इस वक्त। सबसे पहला जो कार्ड है, ascending the mountain, keep going forward. कहीं ना कहीं काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक, हैप्पी, जॉयफुल दिख रहा है आपके पर्सन। मूवमेंट तो इनके आपकी तरफ है, लेकिन uh, जो उनका माइंडसेट भी है काफ़ी पॉजिटिव है, कोई नेगेटिविटी अभी तक तो मुझे नहीं दिख रही है। uh, मुझे लगता है ये पर्सन अपने लाइफ में भी कुछ गोल्स, कुछ एम्स बना रखे हैं, उस उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। सो ओवरऑल ही, चाहे वो लव लाइफ हो, चाहे वो उनकी करियर लाइफ हो, आगे बढ़ रहे हैं, स्टक तो नहीं नज़र आ रहे हैं मुझे, ठीक है। uh, इनको लग रहा है कि आप दोनों के कनेक्शन में चीज़ें आगे बढ़ सकती है, there is a scope. तो उनके उनके अंदर मुझे होप नज़र आ रही है अबाउट this connection. और स्टक uh, एनर्जी नहीं है, कंफ्यूजन नहीं दिख रहा है। आगे जाके देखते हैं और क्या आता है। हो सकता है कि ये कुछ लोगों की एनर्जी और बाकी लोगों की कुछ और भी हो सकती है। पहले दूसरा कार्ड यहाँ पे है, reaching your destination, your light is shining brightly. Yes, मैंने जैसे आपको बोला, ये पर्सन आपको अपने लाइफ का एक खूबसूरत डेस्टिनेशन मानते हैं और कहीं ना कहीं आप तक पहुंचना चाहते हैं, और वो बढ़ चुके हैं already. They have started moving in your direction और वो आपकी तरफ ही आ रहे हैं <clears throat> क्योंकि उनकी मंजिल आप हो, उनका डेस्टिनेशन आप हो। एंड uh, आप काफ़ी अट्रैक्ट कर रहे हो इस पर्सन को। आपका आप इस पर्सन के लिए एक विश की तरह हो जिसे वो कंप्लीट करना चाहते हैं, पाना चाहते हैं। So positivity positivity hopeful energy मुझे दिख रही है। चलिए और देखते हैं <clears throat> इस पर्सन की ट्रू फीलिंग्स क्या है।
यहाँ पे है in the flow, everything is smooth sailing. तो कहीं ना कहीं चीज़ों को विद the flow ले जाने की कोशिश कर रहे हैं ये। आ, जैसे चीज़ें आ रही है, जैसा टाइम आ रहा है उसको वैसे एक्सेप्ट कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। किसी भी चीज़ को ऑब्स्ट्रक्ट नहीं कर रहे हैं, एम्ब्रेस कर रहे हैं, हर सिचुएशन को एम्ब्रेस कर रहे हैं, जैसा आ रहा है उसको वैसा ले रहे हैं। Okay, so they are going with the flow. Next यहाँ पे है फाइंडिंग सैंक्चुरी। कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये पर्सन डिवाइन से कनेक्टेड है, एक कनेक्शन uh, मुझे इनका और डिवाइन का दिख रहा है किसी ना किसी तरह से। डेफिनेटली डिवाइन से कनेक्टेड है इस वक्त, हायर वाइब्रेशन में है, लो वाइब्रेशन में नहीं नज़र आ रहे ये पर्सन, जो कि बहुत अच्छा है। जब एक इंसान हायर वाइब्रेशन में होता है तो उसके अंदर एक्सेप्टेंस होती है, उसके अंदर पॉजिटिविटी होती है, जो कि टोटली ये चीज़ें हमें दिख भी रही है शुरुआत से ही रीडिंग के। सो uh, या वो कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ रहे हैं और प्रेयर्स uh, कर रहे हैं, विशेज़ मांग रहे हैं। सो, काफ़ी अच्छी एनर्जी मुझे इनकी लग रही है इस वक्त, जो आपको खुश होना चाहिए ये एनर्जी देखकर। चलिए आगे बढ़ते हैं और uh, हमारे जो ओरेकल है उनसे भी देख लेते हैं कि इस पर्सन का इमोशनल स्टेट देख लेते हैं। आपके जो पार्टनर है उनका इमोशनल स्टेट कैसा है इस वक्त, क्या चाहते हैं, क्या फील कर रहे हैं, ट्रू इमोशंस क्या है इस पर्सन के। सबसे पहला कार्ड यहाँ पे है सोलर प्लेक्सस चक्रा, नंबर थ्री है यहाँ पे। हो सकता है नंबर थ्री कुछ सिग्निफिकेंट हो आपके लिए। नंबर टू है movement, choices and decisions, and आखिरी कार्ड यहाँ पे है पेशेंस। वाह, देखिए मैंने आपको बोला भी काफ़ी अच्छी एनर्जी है ये पर्सन। मुझे एक चीज़ यहाँ पे नज़र आ रही है कि ये पर्सन के अंदर कॉन्फिडेंस आ गया है, काफ़ी कॉन्फिडेंट दिख रहा है, काफ़ी हैप्पी दिख रहा है। आगे बढ़ने की उम्मीद, आगे बढ़ने की इच्छा, आगे बढ़ने का ड्राइव इनके अंदर नज़र आ रहा है मुझे। सब कुछ पा सकता हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ, ऐसी एनर्जी है इस पर्सन की। सो पॉजिटिवनेस, कॉन्फिडेंस मुझे काफ़ी दिख रहा है इस पर्सन के अंदर। ऑल्सो मुझे लगता है कि ये पर्सन अपने लाइफ में सही डिसीजंस लेना चाहते हैं आपको लेकर, कोई गलत डिसीजन लेकर रिश्ता ख़राब नहीं करना चाहते हैं। तो they are making some choices, कुछ चॉइस करना चाहते हैं, कौन सा दरवाज़ा ले और किस दरवाजे के पीछे आप होंगे, ये डिसीजन इस पर्सन का हो रहा है कहीं ना कहीं। और चीज़ों के रूट कॉज पे काम करना चाहते हैं, चीज़ें क्यों हुई, क्या हो सकता था, क्या बेटर हो सकता था, ये एक एनर्जी या ये एक नज़रिया मुझे इस पर्सन का नज़र आ रहा है। ऑल्सो मुझे लगता है इस पर्सन के अंदर एक पेशेंस लेवल काफ़ी बढ़ गया है, बहुत पेशेंट हो गए हैं, बहुत काम हो गए हैं ये पर्सन, मैच्योरिटी लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इनका माइंडसेट ऐसा हो गया है कि ग्रोथ चाहिए। अब इनका माइंडसेट लैकिंग वाली एनर्जी नहीं है, मैंने जैसे बोला लो वाइब्रेशन में नहीं है, हायर वाइब्रेशंस में है। और पहले ही में भी आपकी बात नहीं सुनते थे, समझते नहीं थे, वेट नहीं करते थे, बट now मुझे वो सारी चीज़ें दिख रही है उनके अंदर।
वेट, पेशेंस भी आ गया है, उनके अंदर करेज भी आते हुए दिख रहा है, हैप्पीनेस भी दिख रही है, स्टेबिलिटी भी दिख रही है। सो, सारी चीज़ें जो कि आप कह सकते हो कि यार पॉजिटिविटी काफ़ी दिख रही है मुझे इनके ओवरऑल ही आउट आउटलुक में, ठीक है। Uh, ये डिसीजन जो भी लेंगे don't worry, it will be right decision और आपके पास ही लाएगा ये डिसीजन इनको। Okay, number forty, number two, number three है यहाँ पे। चलिए tarot cards देख लेते हैं। tarot cards से let's see आपके लिए क्या कुछ आता है। Let's see, angels please guide करें हमारे जो व्यूअर है उनके पार्टनर की करंट ट्रू फीलिंग्स क्या है वो बताइए उन्हें लेकर। ओके, सबसे पहला कार्ड यहाँ पे है एस ऑफ वॉन्ड्स। ओके, देखिए सबसे पहली चीज़ तो मुझे इनके अंदर एक फ्रेश एनर्जी दिख रही है, मतलब सारी भूल पुरानी चीज़ों को ये पीछे छोड़ देना चाहते हैं और बेसिक से स्टार्ट करना चाहते हैं। कहीं ना कहीं इनके अंदर क्यूरियोसिटी आपको लेकर काफ़ी बढ़ गई है। uh, एक फ्रेश एनर्जी, मैं क्या बोलूँ, मुझे काफ़ी इंस्पायर्ड दिख रहा है ये पर्सन, काफ़ी पॉजिटिव, काफ़ी बकल्ड अप दिख रहे हैं एंड एक न्यू एनर्जी इनके अंदर जैसे समा गई है और ये चीज़ों को एक अलग ही नज़रिए से देख पा रहे हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे है Knight of Swords. Yes, positive vibration की वजह से ये भी हो रहा है कि ये पर्सन आपके लिए किसी से भी लड़ने के लिए तैयार है, किसी से भी ये आ, लड़कर चीज़ों को आगे बढ़ाना बढ़ाने के लिए तैयार है। इनके अंदर गो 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 गेटर वाला एटीट्यूड मुझे नज़र आ रहा है, चाहे इनको किसी से लड़ना पड़े, भिड़ना पड़े, ये सब करने के लिए रेडी दिखाई दे रहे हैं मुझे यहाँ पे। और देखते हैं, मैं आपको और डीप में बताऊंगी। यहाँ पे टू ऑफ कप्स की एनर्जी है। वाओ, ये बॉन्डिंग चाहते हैं, कनेक्शन चाहते हैं, स्टेबिलिटी चाहते हैं। लाइक गाइज ये बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है जहाँ पे ये पर्सन आपकी इंपॉर्टेंस जान चुका है, एक रिलेशनशिप को स्टेबलाइज करना चाहता है, अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करना चाहता है। They are in love, okay, they are in love with you. यहाँ पे डेथ कार्ड है, ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत से बदलाव इस पर्सन के अंदर हो रहे हैं। अभी इलेवन इलेवन पोर्टल भी खुला है हाल ही में, तो डेफिनेटली इनके अंदर काफ़ी उसका पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं और ये इस कनेक्शन में भी एक फ्रेश न्यू जर्नी पे आपके साथ जाना चाहते हैं, पुरानी चीज़ों को पीछे छोड़ देना चाहते हैं। ओके, एंड आखिरी कार्ड यहाँ पे है, यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स है। Passion, a lot of passion, attraction आपको लेकर। ओके, ये चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रही है। सो overall देखा जाए तो यहाँ पे Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces. Scorpio यहाँ पे सिग्निफिकेंट है।
सी uh, मुझे लगता है कि ये पर्सन आपकी बेसिकली इम्पोर्टेंस जान चुकी है या जान रहे हैं। इन्हें समझ में आ रहा है कि जब आप नहीं होते और जब आप होते हो तो कितना ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है इनके लाइफ में। ये काफ़ी पैशनेट फील करते हैं, काफ़ी फ्रेश फील करते हैं, काफ़ी हैप्पी हो जाते हैं अगर आप इनकी लाइफ का हिस्सा हो तो। और अगर आप नहीं हो इनके लाइफ का हिस्सा तो इनकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा ये डिसअपॉइंटेड फील करते हैं। और मुझे लगता है कि ये जो सेपरेशन, अगर स्पेशली जो लोग सेपरेशन में हैं, ये सेपरेशन ने ही इनको बहुत आ, इनके अंदर चेंजेस लाए हैं हर लेवल पे, और इस सेपरेशन की वजह से ही ये पर्सन काफ़ी हद तक पॉजिटिव सोच पा रहे हैं। ओके, ये पर्सन मुझे लगता है कि आप दोनों के बीच अब क्लैरिटी लाना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि कोई गिले शिकवे ना हो, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग्स ना हो, चाहे फिर वो उनकी कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है आपको लेकर या आपकी कोई है। वो नहीं चाहते किसी भी तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग रहे, लड़ना चाहते हैं। हो सकता है कि इनका जो एनर्जी है थोड़ा आउट ऑफ बैलेंस हो जाए और लड़ लड़ झगड़ ले आपसे, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि they want you. अभी इनके अंदर मुझे एक जुनून दिख रहा है आपको पाने का, गुस्सा, अग्रेशन नज़र आ रहा है, पैशन नज़र आ रहा है। तो हो सकता है कि इस पैशन के चलते कुछ बुरा भला बोल दे या कोई गलत एक्शन ले ले और जिससे कि जिसके वजह से आप हर्ट हो जाओ। तो be aware about that also. But समझ लीजिए क्योंकि इस पर्सन को बहुत ही ओड आपकी तरफ खिंचाव महसूस हो रहा है। uh, मुझे ये भी नज़र आ रहा है यहाँ पे कि ये पर्सन इनसिक्योरिटी भी थोड़ी बहुत दिख रही है आपको, खोने का डर, इनसिक्योरिटी बहुत ज़्यादा यहाँ पे नज़र आ रही है। मे बी ये डर रहे हैं कहीं आपको खो ना दे, कहीं आपको you know कहीं आप किसी और के पास ना चले जाए, तो ऐसी भी इनसिक्योरिटी इनके अंदर नज़र आ रही है। चलिए और थोड़ा सा देखते हैं। यहाँ पे एम्प्रेस की एनर्जी है, टॉरस। ओके, यहाँ पे है किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, वाओ। एंड यहाँ पे है wheel of fortune. Okay, देखिए मुझे लगता है ये पर्सन एक मौका चाहते हैं, वो बस इस एक मौके के इंतज़ार में ही है, चाहे फिर वो मौका आपसे वो चाहते हैं या यूनिवर्स से चाहते हैं, वो चाहते हैं कि मौका मिले उन्हें और वो चीज़ों को बस बैलेंस आउट करे, ठीक है, क्योंकि आ, उनके अंदर इम्पेशेंस बढ़ रहा है। हाँ, मैं ये बोली, मैंने ये भी बोला है आपको, ये पेशेंस लेवल बढ़ चुका है, लेकिन इस पर्सन के अंदर आपको पाने का एक जो है ना कि जुनून जो है वो इतना बढ़ चुका है, जहाँ पर ये पर्सन मुझे लगता है कि बस किसी भी तरह से आपको पाना चाहते हैं और अपने लाइफ में लाना चाहते हैं। वो बस एक मौके के इंतज़ार में है। मुझे काफ़ी ऐसा भी नज़र आ रहा है ये पर्सन विजुलाइज़ कर रहे हैं आप दोनों की एक फैमिली हो, शादी हो जाए, आप दोनों एक दूसरे की केयर करो, रिस्पॉन्सिबिलिटी लो। तो वो पर्सन ये जो प्यार है, ये जो आप दोनों का कनेक्शन है, उसको सॉलिड रूप देना चाहते हैं, उसको स्टेबिलिटी देना चाहते हैं, उसको ऑफिशियल करना चाहते हैं। और उन्हें पता है ये जो ट्रांसफॉर्मेशन होगा ये थोड़ा सा you know क्या बोलते हैं उसको, ये ट्रांसफॉर्मेशन इतना आसान नहीं होगा, but they have they want to do it. वो आपके लिए हर एक चीज़ करना चाहते हैं। ओके okay? uh, देखिए इस पर्सन को ऐसा भी लगता है आप गुस्से में हो, शायद मुझे लगता है इस पर्सन को ऐसा लगता है आप गुस्से में हो, और ये अपने आप को डिफेंड भी करेंगे। अगर आप इनके ऊपर गुस्सा उतारोगे तो ये अपने आप को डिफेंड अच्छे से करेंगे, क्योंकि उनके अंदर भी जुनून आ गया है, उनके अंदर भी पैशन आ गया है काफ़ी ज़्यादा। तो वो जो भी करेंगे they will make it sure कि वो पीछे ना पड़े किसी भी मामले में, चाहे फिर वो प्यार दिखाना हो या गुस्सा दिखाना हो, they will do it hundred percent. And आपको लेकर भाई बहुत ही ज़्यादा, मुझे यहाँ पे पता नहीं क्यों लग रहा है कि कोई यहाँ पे वीडियो देख रहा है, आप प्रेग्नेंट हो या मे बी आप you want to conceive, आप करना चाहते हो कंसीव, आपकी इच्छा है, you are ready for getting pregnant, ठीक है। कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे थे अगर आपके प्रेगनेंसी में, मुझे लगता है कि it's the cycle is going to be over, तो चेक करा लीजिए एक बार। अगर आप कंसीव करना चाह रहे थे, you were trying, तो चेक करा लीजिए। I don't I think किसी किसी को तो यहाँ पे पता भी नहीं है कि वो प्रेग्नेंट है, तो चेक your self out. शादीशुदा लोगों की बात कर रही हूँ, ओके। Let's see आपकी एनर्जी क्या है, आप किस एनर्जी में हो। यहाँ पे है four of swords, okay, six of pentacles and five of pentacles. देखिए आपको लगता है इस पर्सन ने आपको अकेला छोड़ दिया एक समय पे, जब आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, आपने हंड्रेड परसेंट देने के बावजूद भी इस पर्सन ने आपको अकेला छोड़ा है। एक वक्त पे ऐसा आपको लगने लगा है कि which was wrong, ठीक है। कहीं ना कहीं आप अपने आप को गार्ड कर रहे हो, कहीं ना कहीं आप अपने हीलिंग पे फोकस कर रहे हो। आप मुझे डिसअपॉइंटेड नज़र आ रहे हो किसी बात को लेकर। मे बी इस पर्सन ने जब देना चाहिए एफर्ट्स, या आपको किसी चीज़ की ज़रूरत थी या इनके साथ की ज़रूरत थी, इन्होंने नहीं दिया है। इन्होंने आपसे आपको चेज़ करवाया, आपसे दूर भागे, एंड यही चीज़ रह रह कर आपके दिमाग में आ रही है कि इस पर्सन ने मेरे साथ ऐसा किया। तो आप अपने आप को गार्ड कर रहे हो, आप अपने आप को बचा रहे हो, आप फर्दर अपने आप को हर्ट नहीं करना चाह रहे हो किसी भी मामले में। एंड uh, कहीं ना कहीं आप अपने फाइनेंसेस, करियर, इन चीज़ों पे ध्यान दे रहे हो। मुझे लगता है आप काफ़ी अच्छा कर रहे हो अपने करियर में। uh, या तो अपने आपकी लाइफ में बहुत ही जल्द अपॉर्चुनिटी आ जाएगी, अगर आप नहीं कर रहे हो अच्छा तो बहुत ही जल्द आने वाली है। सो, आप अपने आप पे फोकस कर रहे हो, which is a good thing. आप किसी भी तरह से इन पे डिपेंड नहीं रहना चाहते हो, सो, वो भी एक अच्छी बात है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं और आपके लिए देखते हैं एंजल गाइडेंस। एंजल्स क्या बताना चाहती है आपको, क्या गाइडेंस है एंजल्स की आपके लिए।
सबसे पहला कार्ड यहाँ पे है if you believe. तो अगर आप भरोसा करते हो तो जो आप चाहते हो उसको आप मैनिफेस्ट करोगे अपने लाइफ में। सो, सबसे पहले ट्रस्ट करना अपने आप पे बहुत ज़रूरी है कि जो भी आप चाह रहे हो उस पर ट्रस्ट करना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट यहाँ पे है अपॉर्चुनिटी। तो आपको अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, चाहे फिर वो किसी भी मामले में हो, जो भी आप चाह रहे हो उस मामले में आपको अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है। बस उसको अपॉर्चुनिटी को पहचान कर लेना आपके हाथ में है। और अनलाइकली, तो अगर शॉर्ट टर्म में आपका कोई सवाल था कि ये चीज़ होगी या नहीं, तो थोड़े कम चांसेस है। ओके, सो थोड़ा सा क्लैरिफाई करते हैं अनलाइकली कार्ड यहाँ पे क्यों आया है। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें कि जो भी पर्स हमारे जो व्यूअर है उनके लिए एंजल गाइडेंस में अनलाइकली ये कार्ड यहाँ पे क्यों आया है। तो यहाँ पे जो कार्ड है four of pentacles, two of swords. Okay, देखिए मुझे लगता है कि आप सिचुएशन पे कंट्रोल करना छोड़ दीजिए। कोई ऐसी सिचुएशन है जिस पे आप बहुत कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हो तो सरेंडर कर दीजिए। क्या हो रहा है ना कि आप कंट्रोल करने जा रहे हो और वो चीज़ आपके हाथ के बाहर चली जा रही है, आपके अंदर कन्फ्यूजन बढ़ रहा है, लैक ऑफ क्लैरिटी है इस मामले में। हो सकता है कि आप गलत सिचुएशन से गलत टाइम पे गलत चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे हो। ओके, तो इसलिए वो चीज़ नहीं हो पा रही क्योंकि आप कंफ्यूज्ड हो, आपके मन में क्लैरिटी नहीं है और आप उस चीज़ को कंट्रोल करना चाह रहे हो। सो उसको सरेंडर कर दो, let go कर दो, यही आपको बोला जा रहा है यहाँ पे। ओके, चलिए आपके लिए कुछ रेमेडी देख लेते हैं। मैं तीन remedies निकालूंगी इसमें से। सो let's see आपके लिए तीन remedies क्या है जो इस रिश्ते को बेटर कर सकती है, आप क्या कर सकते हो अपनी तरफ से। So I will pick three remedies. ये है एक, ये है दो और ये है तीन। Let's see. तो यहाँ पे वर्क ऑन एंगर इश्यूज़ और ईगो इश्यूज़, अगर आप में गुस्सा है या ईगो है तो उस पर काम करिए। यस, ये भी एक रेमेडी ही है क्योंकि अगर आप गुस्सा करते रहोगे, अगर आप ईगो में रहोगे तो रिश्ते में बेटर चीज़ें नहीं हो पाती है। वर्शिपिंग राधा कृष्ण, तो राधा कृष्ण की पूजा करें, वर्शिप करें उन्हें। और help the poor old people, जो अनप्रिविलेज्ड होते हैं, जिनके पास पैसा नहीं है, उनको हेल्प करिए, यही आपको बोला जा रहा है, ठीक है। सो that was it. कैसी लगी आपको ये रीडिंग कमेंट्स में ज़रूर बताना। अगर रीडिंग पसंद आई है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। सो uh, so, मैं ये ब्रेसलेट एक्टिवेट करके सेल करती हूँ। अगर आपको अपने प्रॉब्लम्स के लिए ये ब्रेसलेट लेने हैं तो डेफिनेटली लीजिएगा। काफ़ी लोगों को पॉजिटिव रिजल्ट्स मिले हैं। देखिए, इसका कोई टाइम पीरियड नहीं होता है, ये आप पहनोगे और कुछ महीनों में या दो दिन में, किसी किसी के लिए दो तीन दिन में ही उसका असर शुरू होता है, किसी किसी के लिए टाइम लगता है क्योंकि आपके चक्रास पे भी काम करता है ना, तो धीरे धीरे अब जितना हीलिंग की ज़रूरत है आपको उतना तो टाइम लगेगा। तो ये मैजिक नहीं है, लेकिन बहुत लोगों को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। का, काफ़ी सारे फीडबैक्स तो मैं शेयर नहीं कर पाती हूँ, ठीक है, क्योंकि उतना टाइम सच में नहीं होता है कि मैं हर एक का फीडबैक शेयर करूँ, लेकिन मैं ट्राई ज़रूर करती हूँ। एंड uh, ये जो ब्रेसलेट है ये है रोज़ क्वार्ट्स, जैसे कि आप देख सकते हो पिंक कलर में होता है। एंड ये मैं हमेशा पहनती हूँ, इसलिए uh, मैंने अभी आपको दिखा रही हूँ क्योंकि मैं खुद पहनती हूँ ये ब्रेसलेट्स। तो ये जो है ये क्या करता है बेसिकली, ये क्रिस्टल आपके सेल्फ हीलिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है, हील नहीं है, तो इसको हील करता है। आप हैप्पी फील करते हो, पॉजिटिव फील करते हो। आप देखोगे कि ब्रेसलेट पहनने के बाद आप बहुत लाइट एनर्जी में आ जाते हो, आपको चीज़ों का इतना असर नहीं होता आप पे, आप बहुत हैप्पी फील करते हो, कॉन्फिडेंस आ जाता है आपके अंदर, पॉजिटिविटी आ जाती है, एक आपकी मेंटल सिचुएशन बहुत ही पॉजिटिव हो जाती है और आप अच्छे तरह से अपने आप को एक्सप्रेस कर पाते हो। अगर आपको प्रॉब्लम है एक्सप्रेस करने का तो वो भी आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाता है। सेल्फ लविंग इम्प्रूव होती है इससे, आप सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ लव, इस पर और ज़्यादा आपका फोकस आ जाता है। हेल्दी बाउंड्रीज आप लोगों के लिए, रिश्तों के लिए सेट कर देते हो और लोग आपको सपोर्ट करने लगते हैं, लोग आपकी तरफ खिंचने लगते हैं, अट्रैक्ट होने लगते हैं। चाहे आपका रोमांटिक पार्टनर हो, फैमिली हो या फ्रेंड्स हो, अच्छे दोस्त मिलने लगते हैं आपको और बुरे दोस्तों की पहचान हो जाती है आपको और वो लोग अपने आप अपने आप आपके लाइफ से हट जाते हैं। अच्छे दोस्त मिलना भी शुरू हो जाते हैं आपको। अगर आपके फैमिली मेम्बर्स आपको समझ नहीं पा रहे, उनके साथ रिश्ता आपका ठीक नहीं हो पा रहा है, तो उनके लिए भी आप मुझसे एक्टिवेट करा सकते हो। अगर <clears throat> आपके दोस्तों के साथ आपका प्रॉब्लम है वो भी आप ठीक करा सकते हो। अगर खुद के साथ आपका कुछ प्रॉब्लम है तो वो भी आप ठीक करा सकते हो। ये आपके इनर एंड आउटर ब्यूटी पे भी काम करता है, ठीक है। आपको हर तरीके से ये सीरत और सूरत देता है। ऑल्सो आपके रोमांटिक, स्पेशली आपके मैरिड लाइफ या आपके पार्टनर के साथ आपका कोई भी प्रॉब्लम है, trust issues, third party, commitment issues, जो भी है, उनको आपका प्यार नहीं फील हो रहा, इग्नोर कर रहे हैं, कॉल मैसेज नहीं कर रहे हैं। मैं ये नहीं बोल रही कि पहनने के बाद तुरंत कॉल आ जाएगा, लेकिन सिचुएशंस इंप्रूव होती है। किसी किसी के लिए बहुत ज़्यादा लंबा समय लग जाता है, किसी किसी के लिए कम समय। और मैं इसमें और एक चीज़ डालती हूँ कि आपके लिए जो पार्टनर राइट है वो आपके लाइफ में आए और आपके साथ उसका रिश्ता बेटर हो। ये दूसरा है एमेथिस्ट, ये आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आपका कोई ऑनगोइंग हेल्थ इशू है, <clears throat> चाहे वो मेंटल इशू हो या फिजिकल इशू हो, वो ठीक कर देता है, ठीक है। ये आपके इमोशंस में क्लैरिटी लाता है, आप अपने आप को अच्छे से समझ पाते हो, आपके थॉट्स में क्लैरिटी आ जाती है, क्रिएटिविटी बढ़ जाती है, कहीं ना कहीं आप कॉन्फिडेंट फील करने लगते हो, पॉजिटिव फील करने लगते हो। किसी किसी को एंग्जाइटी का इशू होता है, डिप्रेशन प्रॉब्लम होता है या कोई भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी है, तो आपके लिए बहुत अच्छा है ये ब्रेसलेट। और अगर आपके कोई फिजिकल इश्यूज़ है, हार्मोनल इश्यूज़ है, फर्टिलिटी इश्यूज़ है, बेबी कंसीविंग, देखिए फिर से बता रही हूँ, मैजिक नहीं है, टाइम लगता है। और जैसे जैसे आप देख रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल कभी कभी ऐसे कलर हो जाता है, ये क्यों होता है? क्योंकि आपके चक्रा पे काम करता है। ये मैं सेवन चक्रास के लिए भी you know इसको एक्टिवेट करती हूँ, sorry for that, seven chakras के लिए भी मैं इसको एक्टिवेट करती हूँ, या आपके किसी स्पेसिफिक चक्रा के लिए भी एक्टिवेट करती हूँ ताकि वो उसको हील करे। और जब हीलिंग हो रही होती है ऐसा हो जाता है ये कभी कभी। एंड uh, बाकी <clears throat> आपको आगे जाके प्रोटेक्शन मिले हर तरीके के डिसीज़ से या प्रॉब्लम से, उसके लिए भी मैं इसको एक्टिवेट करती हूँ। इसको पहनने के बाद आप अपने आप में बहुत पॉजिटिविटी और फिट, आपके आपको ये भी समझने लगेगा कि फिट रहना कितना ज़रूरी है, हेल्थ पे फोकस आ जाता है आपका, ठीक है। और ये जो है ये साइट्रीन क्वार्ट्स है, ठीक है। ये ऐसे येलो कलर में आता है, जैसे आप देख रहे हो अंदर इसके है कुछ डॉट डॉट, ये क्रिस्टल है इसलिए ऐसा दिख रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जो है ये आपके करियर और फाइनेंस के लिए है। अगर आप पहले फॉर एग्जांपल अगर आप स्टूडेंट हो और आपको पता ही नहीं चल रहा है कि मुझे किस लाइन में जाना है या मुझे आगे क्या करना है ट्वेल्थ के बाद, तो ये उसमें आपको डिसीजन लेने में मदद करेगा, आपके माइंड को फोकस्ड बनाएगा, मोटिवेशन, सेल्फ मोटिवेशन में इम्प्रूवमेंट लाएगा, आपका क्राउन चक्रा हील हो जाएगा ताकि आप अच्छे डिसीजंस ले पाओ, फोकस्ड बनो। कॉन्फिडेंस जिसके भी अंदर नहीं है उसमें अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अगर अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रहा है आपको, अपॉर्चुनिटीज़ इतना आने शुरू हो जाते हैं कि लोग मुझे बोलते हैं कि एक भी अपॉर्चुनिटी नहीं आ रही थी और इतने आ गए कि अभी कंफ्यूज हो गए हैं हम। उसमें से भी आप डिसीजन ले पाओगे अच्छे से जब ये आप पहनोगे, आप सही डिसीजन लोगे। कोई इंटरव्यूज़ दे रहे हो लेकिन बार बार फेल हो रहे हो, एग्ज़ाम्स दे रहे हो बार बार फेल हो रहे हो, गवर्नमेंट एग्ज़ाम के प्रॉब्लम्स है या कोई भी एनीथिंग रिगार्डिंग टू मनी, अगर कहीं पैसा अटका हुआ है, लोन नहीं मिल कर पा कर पा रहे हो, पैसा अर्निंग सोर्सेज नहीं बढ़ पा रहे हैं, बिजनेस नहीं बढ़ पा रहा है, कुछ भी anything regards to your job, business, student हो, सबके लिए ये ब्रेसलेट बहुत अच्छा है। ये मैं भी पहनती हूँ, ठीक है, मुझे बहुत फ़ायदा होता है इसका। I can't even tell you मुझे कितना फ़ायदा होता है। So yeah that was it. अगर आपको ये ब्रेसलेट लेने हैं, इसका नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स मतलब नीचे, अभी आप जिस जो वीडियो देख रहे हो ना उसके नीचे शो मोर का ऑप्शन होगा, उसके नीचे आपको ये व्हाट्सएप नंबर है। सिर्फ अपना पिन कोड भेजिए और आपको कौन सा ब्रेसलेट चाहिए। तीनों भी एक साथ पहन सकते हो, मैं तीनों एक साथ पहनती हूँ। और एक ब्रेसलेट मैं जल्दी इंट्रोड्यूस करने वाली हूँ, जिससे क्या होगा कि आपके लाइफ में बहुत सारे जलने वाले लोग होते हैं या कोई ब्लैक मैजिक कर देता है या कुछ भी एनी नेगेटिविटी आपके अराउंड, आपके ऑरा में सारी नील कर देगा, ठीक है। उसके लिए भी ब्रेसलेट आ रहा है बहुत ही जल्द। सो या आप ले सकते हो। इंस्टाग्राम पे भी इसके फीडबैक्स भी डाले, जाके पढ़ लीजिएगा, इत्मीनान से सोचिएगा और लीजिएगा, ठीक है। एंड प्राइजेस आपको मैं नहीं बता सकती यहाँ पे क्योंकि आपके लोकेशन पे भी डिपेंड करता है। और पेशेंस रखा करिए, आप बहुत इम्पेशेंट हो जाते हो, आज बुक कर लिया कल से ही पूछ रहे हो कब आ रहा है। अरे यार, अमेज़ोन पे आपने कभी शॉपिंग करी होगी तो आपको पता होगा इतने जल्दी नहीं आता, पाँच छः दिन तो लगते हैं ना, सात सात दिन भी लग जाते हैं। तो पेशेंस रखा करो क्योंकि हम खुद नहीं आते ना आपको डिलीवर करने के लिए, हमने आउटसोर्स करा है ना इस चीज़ को। So yeah that was it. और हाँ, ध्यान रखिएगा कि आपको डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ब्रेसलेट के पैकेट पे या कहीं पे भी आपको ना तो मेरा लाइक मेरे चैनल का या टैरो से रिलेटेड ऐसा कुछ नाम नहीं मिलता है, तो आप बेझिझक ले सकते हो। किसी किसी को डर रहता है कि घर पे कहीं पता ना चल जाए, तो कोई भी शक वाली बात नहीं होती है, ब्लैंक सारी चीज़ें होती है, सिर्फ मेरा नाम लिखा होगा और मेरा नाम किसको पता है, आपको ही पता है, ठीक है। So yeah see you next video.